जय हिंद दोस्तों, आज हम CTET का पर्यावरण अध्ययन में आए हुए तीस प्रश्नों को उत्तर सहित देखेंगे। यही प्रश्न आगे भी पूछे जाएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से जो परीक्षा में पूछे गए थे। पहला प्रश्न देखते हैं, बिहार राज्य में मधुमक्खी पालन करने का सही समय क्या है? तो बिहार राज्य में मधुमक्खी पालन करने का सही समय क्या है? अक्टूबर से दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कैक्टस के पौधे या कैक्टस के पौधों में कांटों के बीच कौन सा पक्षी घोंसला बनाता है? तो कैक्टस के पौधे में कांटों के बीच घोंसला फाख्ता पक्षी बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टैपियोका का दूसरा नाम क्या है? तो टैपियोका का दूसरा नाम क्या होता है? कसावा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला अगला प्रश्न क्या आया था? अगला प्रश्न आया था, पशुओं की त्वचा पर धारीदार जो चिन्ह बना होता है उसका कारण क्या है? तो पशुओं को जो पशुओं का जो रंगीन बाल होता है यह इसका कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आगे। अगला प्रश्न क्या आया था? अगला प्रश्न आया था, तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य हैं। तो तमिलनाडु के निकटवर्ती राज्य कौन कौन से हैं? केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश इसके निकटवर्ती राज्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल्लम नाव का प्रयोग किस राज्य में होता है? तो केरल राज्य में इसका प्रयोग किया जाता है। यह लकड़ी की बनी छोटी नाव होती है जिसका प्रयोग बच्चे स्कूल जाने के लिए करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा क्वेश्चन आया था अगला। अगला क्वेश्चन आया था, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से राज्य हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य से कर्क रेखा गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा प्रश्न आया था। अगला प्रश्न आया था, चेराव नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो यह मिजोरम राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला अगला देखेंगे कौन सा प्रश्न आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड डाटा बुक क्या है? तो रेड डाटा बुक का संबंध किससे होता है? यह विलुप्त जानवरों से संबंधित होता है। यानी I U I U C N एक संस्था है जो विलुप्त प्राणियों को रेड डाटा बुक में संचलित करती है। रेड डाटा बुक को उन्नीस सौ छियासठ से संकलित किया जाता है और आई यू सी एन की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बिहार राज्य में लीची के उत्पादन में कौन सा जिला अग्रणी है? तो मुजफ्फरपुर जो जिला है यह लीची के उत्पादन में अग्रणी जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा सन दो हज़ार के अनुसार पर्यावरण को किस कक्षा समूह में स्थान दिया गया है? तो तीसरी से पाँचवीं कक्षा तक स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला अगला क्वेश्चन है, भालू जैसा दिखता है पर भालू नहीं है। यह दिन में करीब सत्रह घंटे वृक्षों से उल्टे लटक कर सोता है। जिस वृक्ष पर यह जिस वृक्ष पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है। यह लगभग चालीस वर्षों तक जीवित रहता है। तो यह कौन सा जीव है? यह सलाथ जीव है जो भालू की तरह दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कौन सा आया था। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन आया था, कुड़ुक भाषा किस राज्य से संबंधित है? तो यह झारखंड राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कौन सा आया था। भैंस के पीठ पर प्रायः बगुला पक्षी बैठा दिखाई देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि क्योंकि भैंस के पीठ पर जो परजीवी होता है, जो जुए होते हैं उसके, उस पर उसको कौन खाता है? बगुला खाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगला अगला क्वेश्चन है, एक हाथी एक दिन में लगभग कितना पत्ता और झाड़ियाँ खा लेता है? तो लगभग सौ किलोग्राम पत्ते और झाड़ियाँ खाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुबनी चित्रकला का संबंध किस राज्य से है? तो मधुबनी चित्रकला का संबंध बिहार राज्य से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगला अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में घर बारिश के कारण 10 से 12 फीट ऊंचे बनते हैं? तो अब असम राज्य में असम राज्य में बारिश बहुत होती है तो बांस उस असम राज्य में बांस के घर जो बनाए जाते हैं यह 10 से 12 फीट ऊंचाई पर बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगला अगला कौन सा क्वेश्चन आया था? अगला क्वेश्चन आया था, इसमें से कौन सा सामाजिक कीट नहीं है? तो आंसर है मकड़ी। और सामाजिक कीट कौन कौन से होते हैं? तो मधुमक्खी, चींटी, तितैया और कौन सा होता है? दीमक। और कौन सा? दीमक। सामाजिक कीट मधुमक्खी, चींटी, तितैया और दीमक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वह पक्षी कौन है जो सिर से दुम तक नीला होता है या सिर से पूंछ तक नीला होता है? तो यह पक्षी मोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, कौन सा पक्षी अपने सिर को काफ़ी हद तक पीछे घुमा सकता है? तो कौन सा पक्षी होता है? यह उल्लू पक्षी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगला अगला क्वेश्चन है, कौन सा पक्षी झटके से अपने सिर को आगे पीछे करता है? तो मैना पक्षी झटके से अपने सिर को आगे पीछे करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगला अगला क्वेश्चन है, सही जोड़े मिलाइए। इसमें देखेंगे जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है उत्तराखंड राज्य में है। रणथंभौर नेशनल पार्क कहाँ है? राजस्थान राज्य में है। गिरी नेशनल पार्क गुजरात राज्य में और काजीरंगा नेशनल पार्क असम राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण का कौन सा थीम है? तो पानी जो है आंसर में था, पानी जो था थीम था। तो थीम कितने होते हैं? थीम पर्यावरण में छह थीम होते हैं। पहला है परिवार मित्र, दूसरा भोजन, तीसरा आश्रय, चौथा पानी है, पांचवा यात्रा और छठा थीम है चीज़ें जो हम कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे कौन सा प्रश्न आया था। अगला अगला क्वेश्चन देखेंगे, पसंद नापसंद की चर्चा करते हुए एक छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ को सांप खाना पसंद है, सांप खाना पसंद है, सांप खाना बहुत पसंद है। जब हमें, जब भी हमें कभी सांप खाने की इच्छा होती है तब हम पास के होटल में जाकर लिंग हु फेन खाते हैं। यह छात्र कहाँ का हो सकता है? तो यह हांगकांग का छात्र होता है। हम इससे पहले पढ़ चुके हैं कि हांगकांग में लिंग हु फेन नाम की एक डिश बनाई जाती है जो सांप की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला अगला क्वेश्चन है, भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल क्रमशः स्थित है। तो दिल्ली से कैसे स्थित है? दिल्ली से शिमला उत्तर में और जो भोपाल है वह दक्षिण में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, कोई डॉक्टर मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ ही गुड़, गुड़, आंवला और हरी पत्तीदार सब्जियों को खाने के लिए कहता है। यह मरीज किस रोग से पीड़ित होना चाहिए? तो यह किससे पीड़ित होगा? एनीमिया रोग से पीड़ित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, खेजड़ी वृक्ष से संबंधित पूछा था। तो खेजड़ी वृक्ष कहाँ होता है? यह वृक्ष राजस्थान के रेगिस्तानी क्षेत्र में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन की एक कक्षा में शिक्षक विद्यार्थियों के गर्मी में किए गए भ्रमण पर, भ्रमण पर बातचीत कर रहा है, क्योंकि, क्योंकि विद्यार्थियों के अनुभव और ज्ञान की रचना का यह आधार है, इसलिए बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला, अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है। यह पाठ्यक्रम किस तरह होना चाहिए? तो यह पाठ्यक्रम एकीकृत, एकीकृत समावेशी होना चाहिए, एकीकृत समावेशी होना चाहिए। नेक्स्ट देखेंगे अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, रेगिस्तानी ओक नाम का एक पेड़ है, इसकी जड़ें कितनी इतनी इसकी जड़ें इतनी गहराई तक जाती है जब तक पानी न मिल जाए। इस पेड़ की जड़ों की गहराई पेड़ की ऊंचाई का लगभग तीस गुना ज़्यादा होती है। यह वृक्ष कहाँ पाया जाता है? तो यह वृक्ष कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया। तो इसकी जो पेड़ की ऊंचाई है इससे तीस गुना नीचे तक जड़ें जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला, अगला क्वेश्चन है, अगला कौन सा प्रश्न आया था? निम्नलिखित में से कौन सा फल है उसको छांटना था। तो इसमें ऑप्शन आप लोग पहचान जाएंगे, आम, इमली, जो भी है, केला। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, घटपौधी पौधे के बारे में पूछा था। तो घटपौधी पौधा कहाँ पाया जाता है? भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। यह कीड़े मकोड़े खाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौरमंडल के निर्माण के लिए कौन से तत्व आवश्यक है? तो इससे संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला आगे देखेंगे, परिवार एवं मित्र के चार उप थीम होते हैं। इसके पहले हम देख चुके हैं पर्यावरण की कितनी थीमें होती हैं, छह थीमें होती हैं। इसमें से पहला क्या था? परिवार और मित्र। परिवार और मित्र को चार उप थीमों में बांटा गया था। पहला क्या है? संबंध, दूसरा कार्य और खेल, तीसरा जानवर और चौथा क्या है? पौधा। आज बस ये श्रृंखला पूरी हो चुकी है। अगर यह श्रृंखला आपको अच्छी लगी तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करिए। देखने के लिए धन्यवाद।